बड़का लाइट वीडियो।
आए दिन है जो मुबारकपुर पंचायत के धनावाॅं गांव में है जो किसानों को और और ये भी है कि ऐसा नहीं है कि सभी सबका है जो खेत बर्बाद होता है, ये कुछ जाति विशेष को ही परेशान किया जाता है। जैसे महतो ज़्यादातर है जो फसलें हैं जो महतो हमेशा है जो महतो समाज के किसान है जो है उनके ही फसलों को नुकसान किया जाता है। नमस्कार दोस्तों, मैं राकेश कुमार HB Dastak में आपका स्वागत करता हूं। मैं इस वक्त मुबारकपुर पंचायत के धनावाॅं गांव में हूं और यहां पर आपको बता दूं कि ये बगीचा है और यहाँ पर खेत खलियान था जिस जहाँ पे है जो तीन साढ़े तीन बीघे का धान है जो यहाँ पर सरिया करके पूंजी लगाया गया था और पूंजी को है जो आग लगाया जाता है और आग लगाने के बाद है जो इसकी आप हालत देख सकते हैं कि राख में परिवर्तन हो चुका है। ये लाखों का नुकसान है जो किसानों को कितना भारी पड़ रहा होगा। किसान है जो कितनी मेहनत मजदूरी कर करके हैं जो कितना बच्चों की तरह है जो फसलों को पालते पोसते हैं और तब जा कर के हैं जो लोग हैं लोग के पेटों में अनाज जाता है। और ये है जो लाखों का अनाज है जो लाखों का धान है जो आज लाख राख में परिवर्तन हो चुका है। रात आग इतना भीषण था कि अगर जो आप उस आग की लपटों को देखेंगे तो आपका दिल दहल जाएगा। इतना भीषण था कि दमकल की दो गाड़ियां यहां पर आई और उन्हें काफ़ी मशक्क़त करने के बाद है जो इस आग के लपटों को शांत कराया गया। और देख सकते हैं कि अभी कम से कम ग्यारह के बारह बज चुके हैं और बारह बजे भी इस इस पूंजी के आग में से है जो देख सकते हैं कि धुआं भी निकल रहा है। अभी भी है जो आग है जो बुझी नहीं है, अंदर से है जो अनाज की पटपटाने की आवाज़ है जो सुनाई दे रहा है, जैसे कि धान है जो अंदर से अभी भी जल करके है जो फूट रहा हो, ऐसा है जो पटपट आवाज़ आ रही है अंदर से। तो आए दिन है जो मुबारकपुर पंचायत के धनावाॅं गांव में है जो किसानों को परेशान किया जाता है और असामाजिक तत्वों द्वारा है जो किसानों के कभी फसलों को काट दिया जाता है, कभी पाइपलाइन को काट दिया जाता है, पानी का पाइपलाइन को काट दिया जाता है। तमाम तरह की ऐसी घटना है जो किसानों को है जो परेशान किया जाता है। और बिजली का खंभा है ये और यहाँ पर मीटर लगाया गया था और इस मीटर को भी है जो इसको चोरी कर लिया गया है। ऐसी घटना है जो आए दिन होता है। हमने यहाँ से जानने का प्रयास किया तो इनका कहना है कि मीटर का कंप्लेंट है जो मीटर भी मीटर का कंप्लेंट किए थे। कब मीटर चोरी हुआ था यहाँ से?
रात में।
नहीं, ये मीटर मीटर रात ही चोरी हुआ है।
हाँ, रात ही में वो चोरी हुआ है।
अच्छा, रात ही में ही मीटर मीटर भी उठा के ले गए।
हाँ, मीटर चोरी हो गया हाँ।
अच्छा, तो आग लगाने के बाद या आग लगाने के पहले है जो मीटर निकाल के ले गए।
हाँ अभी तो देख वहाँ पर कोई वहाँ पर तो कुछ ध्यान जब जब अथी करिए ना गए ना तब समय समय जब जब बुत उत गया तो जाने लगे तो देखे कि मीटर भी नहीं है।
मीटर का कंप्लेन कर दिए थे, मीटर भी नहीं है।
हाँ तो मीटर का कंप्लेन वहाँ पर कर दिए थे जाकर।
अच्छा, तो ऐसा बताया जाता है और ऐसा भी होता है कि आए दिन है जो किसानों को परेशान किया जाता है, कभी फसलों को
हाँ वो तो उधर लत्ती कट गया तो उधर वो चीज़ बिगड़ गया कभी मूंग उखड़ गया तो उन्हें मूंग का समय था मूंग उखड़ गया।
कंप्लेन करते हैं, थाना में कंप्लेन करते हैं उस चीज़ का,
थाना में कंप्लेन करते हैं तो थाना में कहते हैं कि वो अपने कैसे कर लेता है नहीं कर लेता है कुछ पते नहीं चलता है।
कौन करता है कोई पता नहीं, ऐसा जवाब देते हैं।
हाँ। ऐसे जवाब मिलता है तो हम क्या है छानबीन कहाँ जाँच पूछ हो भी नहीं किया कभी कभी दो तीन चार बार किए थे थाना में भी जा कर के तो वहाँ बोले कि यहीं से फ़ोन किए थे एक बार फिर।
छानबीन कोई जांच उच करते नहीं है। तो देख, अच्छा, रात आए थे थाने से कोई आए थे रात?
रात में तो आए थे वहाँ से एक सौ बाईस नंबर वाले।
112 नंबर वाले।
हाँ एक सौ।
आए दिन है जो मुबारकपुर पंचायत के धनावाॅं गांव में है जो किसानों को, और और ये भी है कि ऐसा नहीं है कि सभी सबका है जो खेत बर्बाद होता है, ये कुछ जाति विशेष को ही परेशान किया जाता है। जैसे महतो ज़्यादातर है जो फसलें हैं जो महतो हमेशा है जो महतो समाज के किसान है जो है उनके ही फसलों को नुकसान किया जाता है, उनके ही धान के पूंजियों में आग लगाया जाता है। ये एक सोचने वाले विषय है कि किसी एक का ही अगर जो कोई ऐसा अगर जो कोई दूसरा व्यक्ति करता हो या कोई बाहर से अगर जो कोई करने के लिए आता हो तो उसको कैसे पता लगेगा कि ये फलना आदमी का ही खेत है और फलना आदमी का ही हमें नुकसान करना है। अगर जो कोई इस गांव के अलावा अगर जो मैं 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 कहूँ अगर जो इस गांव के अलावा अगर जो कोई अदर गांव से करता है तो कैसे पता रहेगा कि उनका उस खे, वो खेत जो है उस जिस खेत को हम नुकसान पहुंचा रहे हैं वो फलने आदमी का ही है। तो ये एक सोचने का विषय है कि एक ही जाति विशेष का है जो नुकसान करना, फसलों को नुकसान करना, उनके धान में आग लगाना, कभी पानी के सेक्शन को काट देना। तो बाकी इस विषय पे आप सबका क्या कुछ राय है कि कि अगर जो दूसरे गांव के अदर पर्सन है, अगर जो अगर जो इस गांव से दूसरे लोग हैं, जो अदर गांव के लोग हैं, जो अगर जो इस घटना को अंजाम देते हैं तो उस व्यक्ति को कैसे पता लगता है कि फलना आदमी का खेत फलना जगह है। आप आएंगे तो आप एक बार देख के भी चले जाएंगे, कोई अनजान बंदा आता है तो ये भी नहीं पता लगेगा कि कौन सा खेत हम किसका देख के गए थे। ये तो कोई जानकार का ही जिसको पता हो कि फलना आदमी का खेत है जो फलना जगह है और फलना आदमी के खेत को ही नुकसान पहुंचाना है, फलना आदमी के ही फसलों को नुकसान पहुंचाना है। ये जब ही संभव है जब कोई गांव के ही लोग या कोई जो जानते हों अच्छी तरीके से कि फलना आदमी का खेत कहाँ कहाँ पड़ता है। बाकी इस विषय पे आप सबका क्या कुछ राय है कमेंट में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।